Mrs. Kosik has a square plot with the measurement of measurement as shown in the adjoining figure. She want to construct a house in the middle of the plot. A garden is developed around the house. Find the total cost of developing a garden around the house at the rate of 55 per meter square. ठीक है तो इद्धे को adjoining figure दे रखा है माल पास है ना? तो हम भी इस figure को construct कर लेता है सबसे पहले figure को construct कर लिया है. ठीक है figure construct करते हैं. यह वाला house है ठीक है? और यह पूरा का पूरा area है तो यह 25 meter given है और यह वाला 15 meter है. ठीक है और यह इधर से 25 है 25 meter और यह दे रखा है इधर से 20 meter ठीक है? तो हम सीधा निकालते हैं देखो area of garden क्या निकल क्या जाएगा? area of garden garden equal to क्या जाएगा? यह total area जो है area of plot यह एटमिस एरिया ओफ प्लोट मैनस एरिया ओफ हम ठीक है? यहाद है आप देखो area of plot क्या मतलब क्या हो जाएगा? 25 यह और 25 यह और 25 यह square है एटमिस 25 इंटो 25 ठीक है? और मैनस कर देना है इसको 20 multiplied by में 15 से area of house यह दे रखा है? ठीक इसको multiply करो 25 इंटो 25 करेंगा तो क्या जाएगा? इसको 625 मैनस और 15 को 20 से multiply करेंगा तो हजाएगा 300 है इसको मैनस करेंगा तो हजाएगा 325 मीटर स्क्वार मीटर स्क्वार यहाँ भी मीटर स्क्वार ठीक आप देखो cost cost निकालना है cost equal to क्या जाएगा? यह 325 और multiplied by में rate हमारा क्या है? rate given है 55 है ना? 55 तो यह निकल क्या जाए 171717875 यह विए टोटल हमारा answer के लिए